Hello everyone, good morning. Swarupa blog में आप सभी को स्वागत है। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ ठीक हो। अभी से एक newvlog शुरू किया और अभी आ, मेरा पूरा काम हो गया था, मैं नहा धो के भी आ गई थी और अभी नाश्ता करने बैठना है तो मेरा परी को भी नहा के दे दिया था। अभी परी बैठ के ना नाश्ता कर रही थी। नाश्ता में ना समोसा खरीद के लेके आया था। मैं सुबह आज कुछ बनाया नहीं और आज ना बेटा और बेटी दोनों स्कूल नहीं गया, कल से स्कूल जाएगा। और मैं अभी जाऊंगी किचन में, चावल बैठा के आया था और आज चिकन भी बनाना है तो मैं चिकन ना फ्रिज से निकाल के भी रख दिया। और उसके बाद मैं आज दाल पालक बनाएंगे और ना मैं भिगा दिया था, जो मटर नहीं है मटर में भिगा दिया था बनाने के लिए, लेकिन मैं अभी चिकन बना लेती हूँ और दाल बना देते। अभी मटर ना मैं काल बनाऊंगी। और अभी आ, मैं पालक को भी काट लेती और उसके बाद ना सब्जी लेके आया था, परवेल, टमाटर, अदरक अभी सब फ्रिज में रख देती हूँ। और उसके बाद ना मैं मसाला भी बना के और फिर आ, मतलब खाना बनाने में ना सब कुछ करते करते बहुत टाइम हो जाता है। अभी दाल को भी उबालना है, उसके बाद ना आज दाल भी ना एकदम मसाला वाला दाल बनाऊंगी। आ, मतलब पालक तो डालना ही है, उसमें लहसुन, अदरक, प्याज, टमाटर सब कुछ डाल के दाल बनाऊंगी। और अभी आ, मैं ना चावल बन गया था तो चावल का पानी निकाल लेती हूँ और उसके बाद ना मसाला बनाना है। और मसाला में ना टमाटर डाला, लहसुन डाला, अदरक डाला और सूखा मसाला डाल दिया था। उसमें धनिया, मिर्ची, हल्दी, नमक सब कुछ मिला के ना आज मिक्सी में पेस्ट बना दिया था। और मैं आज ना प्याज पेस्ट नहीं डालूँगी, तो मैं ऐसे ही मतलब दही चिकन में ना प्याज का पेस्ट मैं नहीं डालती हूँ। तो अभी मैं पहले ना दाल को तड़का दे देती हूँ। और दाल तड़का के लिए दो प्याज लिया था और उसके बाद लहसुन, टमाटर, हरा मिर्ची, अदरक, मैं इतना कुछ डाल के कभी कभार बनाती हूँ, नहीं तो मैं एक प्याज डाल के टमाटर डाल के तड़का देती हूँ, नहीं तो लहसुन और टमाटर के साथ देती हूँ। मतलब सब कुछ मिला के ना आज मैं बना रही हूँ। और आज की जो दाल बना था ना बहुत tasty बन गया था। ऐसे जैसे होता है ना होटल में जैसे दाल बनता है ना, एकदम ऐसे टेस्ट लग रहा था। और अभी ना तेल में अच्छा से फ्राई करना है लहसुन और उसके बाद मिर्ची और डाल दिया था अदरक। फिर मैं प्याज डालूंगी और थोड़ा सा फ्राई हो जाए उसके बाद ना डाल देंगे टमाटर। लेकिन मैं टमाटर भूल गई थी, टमाटर ना मैं जब पालक डाला था ना उसके बाद टमाटर डाला था। तो टमाटर ना पहले डालना है और उसके बाद पालक डालना है। तो अच्छा से पालक मसाला सब एक साथ मिला लेना है और उसके बाद दाल को डाल देंगे। और दाल ना ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा गाढ़ा ही अच्छा लगता है। मैं अरहर की दाल उबाल के रखी थी और जब उबालने के लिए दिया था ना तो नमक, हल्दी और एक टमाटर डाल के उबालने के लिए दिया था और बहुत tasty बनता है ऐसे अरहर की दाल ना। आ, मैं ऐसे तो बनाती हूँ, मतलब ज़्यादा मसालादार जो दाल होता है ना वो मैं कभी कभार बनाती हूँ। तो आज ना ऐसे मतलब दिल कर रहा था एकदम दाल को भी ना अच्छा से बना देती हूँ, तेल मसाला ज़्यादा डाल के। तो आज की दाल सच में बहुत tasty बन गया।
तो अभी बन गया दाल तो अभी मैं दाल को पतीला में डाल देती हूँ और उसके बाद बना लेती हूँ चिकन। और आज जो मैं चिकन बनाऊँगी ना, चिकन एकदम मसाला भूनने के बाद चिकन डालूँगी। जब भी मैं दही चिकन बनाती हूँ ना तो पूरा मसाला अच्छा से पका लेते हैं और उसके बाद चिकन डालती हूँ। और चिकन ना पहले मैं धो के रख दिया था तो अभी कढ़ाई बैठा दिया था दोबारा दाल डालने के बाद और फिर तेल में डाल दिया था इलायची कूट के डाला, उसके बाद प्याज डाला। प्याज को ना अभी अच्छा से फ्राई करना है, एकदम गोल्डन ब्राउन तक फ्राई करना है। मतलब आधा फ्राई करके जैसे मैं चिकन डालती थी ना तो ऐसे फ्राई नहीं करना है, एकदम अच्छा से फ्राई करूँगी और उसके बाद ना मसाला डालूँगी। और अभी नमक भी डालना है, नमक डाल के और अच्छा से फ्राई कर लेती हूँ। प्याज में जब नमक डाल के अच्छा से फ्राई करो ना तो एकदम सॉफ्ट हो जाता है। तो मैं आधा प्याज को फ्राई कर लिया था, उसके बाद नमक डाल दिया। तो अभी अच्छा से फ्राई करना है तेल में डाल देना है मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर जब तेल में डालो ना तो एकदम लाल कलर आते हैं चिकन में। और मसाला को ना इतना अच्छा से पकाना है जो पूरा तेल ऊपर आ जाए और मसाला अलग हो जाए, तब तक उसको पकाएँगे तब मैं जाके डालूँगी चिकन। और चिकन भी ना एकदम सॉफ्ट बनता है, ऐसे दही चिकन बनाओ ना तो एकदम सॉफ्ट बनता है। और अभी जो मैं कल पपीता काट के रखे थे ना तो अभी मैं निकाल लिया था। और जब मैं खाना बनाती हूँ ना, कुछ ना कुछ जैसे मैं फ्रूट काट के रखती हूँ ना तो इसी टाइम मुझे अच्छा लगता है खाना बनाते बनाते खा लेते हैं। तो अभी मेरा परी ना टीवी वाला रूम में बैठी थी और जैसे मैं चिकन का मसाला का तड़का दिया ना, तुरंत परी भाग के आ गई। बोला, मम्मी, नाक ना पूरा जल रहा था। तो अभी मैं एडजस्ट ऑन करना ना भूल गई थी, इसीलिए नहीं इसका नाक एकदम जल गया। तो अभी मैं एडजस्ट ऑन कर दिया था और थोड़ा सा बर्तन मैंने धुल के रख दिया था, थोड़ा सा बर्तन अभी भी बचा है। तो अभी बर्तन धुलाई कर लेंगे और उसके बाद ना नहा धो के सब काम करके मैं आई थी खाना बनाने के लिए, फिर वही पसीना आ गई तो मैं दोबारा फिर नहाऊँगी। अभी नहीं, पूरा काम हो जाए, किचन पूरा अच्छा से सफ़ाई कर लूँगी और उसके बाद। तो अभी मसाला अच्छा से पक गया था और अभी मैंने डाल दिया चिकन। और जब भी आप दही डालो ना मसाला में तो तुरंत उसको मिलाते रहना है, नहीं तो ना दही फट जाता है। तो अच्छा से मसाला के साथ मिलाते रहेंगे ना तो अच्छा से एकदम ग्रेवी हो जाता है। और मेरा हस्बैंड आ गया था ड्यूटी से और लेके आ गया सब्ज़ी, आलू, प्याज, बैगन, पनीर, मटर और क्या धनिया पत्ता, जो बहुत दिन से हमारा घर में बिल्कुल भी नहीं था। मैं बोल बोल के थक गई थी लेकिन वो धनिया पत्ता नहीं आया था, लेकिन अभी फाइनली आ गया तो मैं एकदम काट के ना डाल दिया था चिकन में। और चिकन का टेस्ट ना और ज़्यादा हो गया। जब धनिया पत्ता का खुशबू आ जाते हैं ना कोई भी सब्ज़ी में तो और ज़्यादा tasty बन जाता है। तो अभी हमारा दही चिकन बन के हो गया था रेडी। तो अभी आप सबको ना बाय भी कर दूँगी, फिर मिलेंगे दूसरा ब्लॉग में। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना मेरा वीडियो आप सभी को कैसे लग रहा है। Bye bye.